गुड इवनिंग, नमस्कार, जय हिंद। मैं ज्ञानेंद्र मलिक। जैसा आप जानते हैं, हम यहाँ टीजीटी पीजीटी मैथमेटिक्स की तैयारी कर रहे हैं। ये क्लास जो भी जो भी अध्यापक साथी टीजीटी पीजीटी मैथमेटिक्स देना चाहते हैं, चाहे आप यूपी, एमपी, पंजाब, हरियाणा या D triple S B, NVS, KVS, कोई भी एग्जाम अगर आप देना चाहते हैं तो ये क्लास आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। इस इस चैनल पे हम क्लास नंबर 16, क्लास नंबर 16 पे आ चुके हैं। इससे पहले वाला जो अपना पुराना चैनल था वहाँ भी हमने काफ़ी क्लासेज की हैं, ऑलमोस्ट सिलेबस कंप्लीट करने के नज़दीक थे हम, तो आप वहाँ पर भी वहाँ पर भी जाएं और क्लासेज को देख सकते हैं आप। तो यहाँ ओके, तो यहाँ शुरू करते हैं। मुझे उम्मीद है कि क्लास की वॉइस क्लियर होगी, आपको स्क्रीन विजिबल होगी। तो शुरू कर लेते हैं हम आज की अपनी इस क्लास को। मिक्स क्वेश्चन हम यहाँ कर रहे हैं भाई, जैसा आप जान ही रहे हैं कि जितने भी प्रीवियस ईयर या एक्सपेक्टेड क्वेश्चन बनते हैं वो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन अपनी इस क्लास में चल रहे हैं। लास्ट क्लास में आपने देखा कि मैंने आपको ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन और सिग्नम फंक्शन के बारे में भी बताया, जैसा कि आपकी रिक्वायरमेंट थी, आप बार बार कमेंट कर रहे थे। और जो कुछ बचे हुए फंक्शन हैं जो हर क्वेश्चन में कहीं भी यूज हो जाते हैं, आज उनको आपके सामने लेकर आए हैं। तो शुरू करते हैं अपनी सेशन को, अपनी इस क्लास को। सबसे पहले सबसे पहले ये रहा टाइम टेबल, जो जरूरी है भाई किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए आपको पता होना चाहिए किस टाइम किस सब्जेक्ट की क्लास है, किस टाइम कौन सा टीचर आपके लिए क्लास लेकर आ रहा है। तो जो भी जो भी अध्यापक साथी टीजीटी या पीजीटी में किसी भी सब्जेक्ट से तैयारी करना चाहते हैं तो उन सभी के लिए ये टाइम टेबल आप उनको दे सकते हैं, दिखा सकते हैं, उनको बता सकते हैं। जैसे सबसे पहले अगर बात की जाए तो सुबह नौ बजे आपके इसी चैनल पे इसी चैनल पे सुबह नौ बजे क्लास स्टार्ट हो जाती है ज्योग्राफी, जो कौन लेके आते हैं? संजय सर, बेहतरीन कंटेंट के साथ। कोई भी चीज, किसी भी चीज की कमी नहीं है, ना तो बेसिक्स की कमी है, ना थ्योरी की कमी है, ना एमसीक्यू की कमी है, ना प्रीवियस ईयर, सारे टाइप के क्वेश्चन आपके कवर कराए जाते हैं। सुबह नौ बजे से क्लास, उसके बाद दस बजे हिस्ट्री की क्लास, ग्यारह बजे बायोलॉजी की क्लास। जो भी बायो से टीजीटी या पीजीटी अध्यापक बनना चाहते हैं उन सभी की क्लास ग्यारह बजे, बारह बजे इंग्लिश, एक बजे हिस्ट्री, शाम को छह बजे साइकोलॉजी, स्पेशल एजुकेटर काफी डिमांड रहती है बच्चों की, नहीं मिलता आपको कंटेंट, वो आपके लिए शाम सात बजे स्पेशल एजुकेटर जो तैयारी कर रहे हैं टीजीटी या पीजीटी की, उनकी क्लास ही चलेगी। रात को आठ बजे, आठ बजे निशा मैम आर्ट के साथ और नौ बजे डेली अपनी क्लास चलती है। तो आप कहीं भी किसी भी सब्जेक्ट की तैयारी, या तो आप या आपका दोस्त, भाई या बहन, सबके लिए यहां पर कंप्लीट कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाता है। ठीक है, okay okay okay, complete content आपको यहीं मिले। इसी चैनल की बात है ये। एक टाइम टेबल और मैं आपको दे देता हूं, इसको आप ध्यान रखेंगे। ये है हरियाणा टीजीटी एग्जाम्स के लिए। हरियाणा एच टेट टीजीटी या स्क्रीनिंग आप करना चाहते हैं तो हरियाणा में एच टेट या स्क्रीनिंग अगर आप करना चाहते हैं तो उसके लिए यहां ये रहा आपका शेड्यूल, टाइम टेबल। सुबह क्लास स्टार्ट होगी यहां भी सात बजे, जीए जी सीए यानी करंट अफेयर या फिर जीके की क्लास सात बजे। उसके बाद आठ बजे क्लास, नौ, दस, ग्यारह, बारह, एक, दो, तीन, चार, पांच और लास्ट क्लास खत्म होती है छह बजे, छह बजे। तो आप देख सकते हैं कितना लंबा टाइम टेबल, सुबह सात बजे से शाम छह बजे तक हरियाणा जो भी टीजीटी का एग्जाम देना चाहते हैं उसके कॉमन पेपर की तैयारी यहां कराई जाती है। जो भी स्क्रीनिंग देना चाहते हैं टीजीटी का उसकी तैयारी यहां कराई जाती है। आपको सर्च करना है हरियाणा एग्जाम Result Guru और इसको ज्वाइन कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। डेली क्लास का नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा, उसको ज्वाइन करें, देखें क्लासेस को और अपनी तैयारी को मजबूत बनाएं। तो शुरू करते हैं हम अपनी आज की इस क्लास को। जैसा मैंने आपको बताया भाई, कुछ फंक्शन आपके बचे हुए हैं, उन पर आज काम करेंगे हम। जैसे सबसे पहले आता है मॉडुलस फंक्शन। सबसे पहले कौन सा फंक्शन है? Modulus function. Modulus function की रिप्रेजेंटेशन क्या है? इसको सर ऐसे रिप्रेजेंट किया जाएगा, ऐसे लिखा जाएगा। ध्यान से मॉडुलस को मैं लिखता हूं, मॉडुलस को लिखा जाता है, ये एक्स आंसर आएगा या माइनस एक्स आंसर आएगा। यहां से दो आंसर बनेंगे आपके। अगर एक्स आंसर है तो इसका मतलब एक्स पॉजिटिव लिया आपने, और माइनस एक्स आंसर है तो इसका मतलब एक्स को नेगेटिव लिया है आपने। यानी मॉडुलस दो तरह से ओपन होगा, या तो पॉजिटिव एक्स या नेगेटिव एक्स। पॉजिटिव एक्स में एक्स ग्रेटर देन जीरो के लिए, नेगेटिव एक्स में एक्स लेस देन जीरो के लिए। जैसे मान लिया हमें माइनस नाइन का मॉडुलस लगाना है, तो माइनस अंदर आते ही, माइनस को अंदर आते ही मॉडुलस वाइब्रेट करना स्टार्ट कर देगा। मॉडुलस को पता चलेगा कि कुछ गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है क्वेश्चन में। और नेगेटिव आई तो वो क्या करेगा, अपनी तरफ से एक नेगेटिव बाहर चिपकाएगा और एक माइनस नाइन के साथ है तो आंसर कितना आ जाएगा, plus nine, plus nine. Modulus का आंसर सच में नेगेटिव नहीं आता, बस ये दिखता है कि ये नेगेटिव है, ये नेगेटिव नहीं है। इसके डायग्राम की बात करें तो ये इसका डायग्राम रहा।
ये कब है? जब आप मॉडुलस x की वैल्यू निकाल रहे हैं भाई। ध्यान से समझना, मॉडुलस x को हम क्या लिख सकते हैं? Mod of x minus zero. इसके डायग्राम में बहुत सारे समझाने वाला हूं आपको, बिल्कुल सारे डायग्राम इसके क्लियर करने वाला हूं। मॉडुलस x माइनस जीरो का मतलब है कि सर हम जीरो पर खड़े हो जाएंगे जाकर, और जीरो से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इस साइड और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इस साइड एक लाइन खींच देंगे, वो क्या बन जाएगा? मोड x का डायग्राम बन जाएगा। ठीक है। दूसरा सर मान लेते हैं, अगर यहां तो चलो मोड x का तो आपने ऐसा बना दिया, मान लेते हैं y is equal to mod x plus two आ जाता तो क्या करते हैं? तो इसको क्या करते भाई, इस बार हम जाते नंबर लाइन पे, ये है अपना y axis, इस बार जाते वन और टू, माइनस वन और माइनस टू। तो जो भी मॉडुलस के अंदर दे रखा है उसको क्या करो, जीरो के इक्वल पुट करो, x की वैल्यू निकालो यानी माइनस टू। तो जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल अपने को लाइन खींचनी है वो कहां से खींचनी है? माइनस टू से, माइनस टू से इधर, माइनस टू से उधर। ये अपना क्या बन जाएगा? डायग्राम। मेन पॉइंट यहां पर क्या बनता है सर, यहां वाई एक्सिस पे कहां पर कट किया होगा उसने, ये पॉइंट निकालना आना चाहिए, ये यूज होगा बार बार। सर इस पॉइंट पे तो x जीरो होगा तभी तो ये पॉइंट आएगा, और इसमें अगर x को जीरो पुट किया तो y कितना आ गया? टू। इसका मतलब ये पॉइंट है zero comma two, zero comma two पर क्या हुआ है, ये कट हुआ है। सही है, किस पॉइंट पे कट हुआ है भाई? जीरो कोमा टू पर कट हुआ है। डन, समझ आ रहा है? ओके ओके सर अगर मान लिया कोई दूसरा डायग्राम बनाना पड़ जाए, दूसरा डायग्राम मान लिया ये बनाना पड़ जाए sir, y is equal to mod of x minus seven की बजाय थ्री ले लेते हैं, तो अब, अब भी वही बनेगा। क्या करना, इसको जीरो पुट करोगे तो थ्री, थ्री से इधर, थ्री से इधर, तो ये वाली लेंथ कितनी है? थ्री, तो ये वाली लेंथ भी थ्री आएगी। अगर कोफिशिएंट वन है x का तो जितना x एक्सिस पे लेंथ बनेगी उतनी ही y एक्सिस पे लेंथ बनेगी, आप निकाल के देख सकते हैं। हाँ, अगर कोफिशिएंट वन नहीं है तो लेंथ भी चेंज हो जाएगी, कोफिशिएंट वन है तो लेंथ सेम रहेगी, वही x एक्सिस पर, वही किस पर रहेगी, y एक्सिस पर। कोफिशिएंट के ऊपर है, कोफिशिएंट चेंज हुआ तो लेंथ भी चेंज। डन, ओके। एक और भाई, एक और कुछ ये और लिखते हैं, जैसे y is equal to mod x plus three का diagram, y is equal to mod x minus seven का डायग्राम, और y is equal to x plus three plus two का डायग्राम कैसे बनेगा। इसको अगर आपने अच्छे से समझ लिया, मॉडुलस खत्म हुआ आपके लिए, कोई भी डाउट नहीं रहने वाला है मॉडुलस में। समझना ध्यान से।
ओके, इस पर आते हैं। सबसे पहले पहले डायग्राम की बात करते हैं, फिर दूसरे पर आएंगे और फिर तीसरे पर आएंगे, एक एक डायग्राम पे। आप भी बनाना, इसको ट्राई जरूर करना है आपने। अगर आपको ये आता है तो फिर सच में मॉडुलस में जान नहीं है, फिर ये सच में मुश्किल नहीं है। हाँ, अगर नहीं आता है तो हो सकता है थोड़ा सा आपको भारी लगता हो ये। ओके, देखना, सबसे पहले फर्स्ट डायग्राम पे आते हैं। सर अगर मोड एक्स की बात की जाए तो मोड एक्स का डायग्राम तो ऐसे बनता है। हाँ, ये है y is equal to mod x का डायग्राम। बट सर इस बार तो मोड एक्स के डायग्राम में थ्री ऐड कर रखा है। थ्री ऐड करने का मतलब है कि आपका आंसर भी थ्री ऐड होकर आएगा। मान लिया मोड एक्स ने आंसर दिया फोर, तो उसमें थ्री ऐड होकर आंसर आएगा सेवन। इसका मतलब सर रेंज में थ्री ऐड कर दिया उसने, तो इसका मतलब सर डायग्राम जो जीरो पर था अब वो किस पर चला जाएगा, थ्री पर चला जाएगा। सोचो, तो डायग्राम कुछ ऐसे जाएगा, यहां से उठेगा अपना डायग्राम और किस पॉइंट पे जाकर खड़ा हो जाएगा, थ्री पे, थ्री पे। समझ रहे हैं? जब भी y में कुछ ऐड किया जाएगा तो वो y axis पे ऊपर जाएगा, और जब भी मोड, मोड में, मोड में कुछ सब्ट्रैक्ट किया जाएगा तो y axis पे नीचे आ जाएगा, क्योंकि जो ऐड और सब्ट्रैक्ट करते हैं वो आपकी रेंज को इफेक्ट करेगा, ना कि डोमेन को। क्योंकि डोमेन तो x put करने से आएगी, x की जगह पुट करना है, जो पुट करोगे उसमें थ्री ऐड होकर आया, यानी आंसर तीन कदम ऊपर चला गया, तीन आंसर ज्यादा आ गया। समझ रहे हैं? तो जब भी हम ऐसे क्वेश्चन पे जाएंगे तो ये अपना फर्स्ट डायग्राम बन गया। डन, क्लियर है? तो सर फिर इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर अपने को, अगर अपने को सेकंड डायग्राम निकालना है तो आप चाहते हैं कि हम माइनस सेवन नीचे आ जाएं। हाँ बिल्कुल, तो डायग्राम कुछ ऐसा बनेगा, माइनस सेवन से ऊपर उठेगा, बिल्कुल ऐसे ही उठेगा भाई। तो ये तो है आपका फर्स्ट डायग्राम और ये है आपका सेकंड डायग्राम, सेकंड डायग्राम। ठीक है, देखते रहो ध्यान से। हाँ सर बिल्कुल ठीक है, फिर ये तो, ये तो बिल्कुल सही है। सर अगर फर्स्ट डायग्राम की डोमेन की बात करें तो कितनी आएगी? एक एक पॉइंट समझना भाई ध्यान से, डायग्राम से ही क्लियर करनी है सारी बातें। डोमेन का मतलब तो सर एक्स एक्सिस, हाँ एक्स एक्सिस का मतलब तो सर सभी एक्स की वैल्यू पुट की जा सकती है आंसर लाने के लिए, बिल्कुल। तो इसका मतलब डोमेन कितनी आएगी, आर आएगी, आर।
और सर रेंज कितनी आएगी इसकी? इसकी रेंज कितनी आएगी? रेंज यानी वाई एक्सिस, वाई एक्सिस। क्या आपका ग्राफ कभी भी थ्री से नीचे आएगा? नहीं आएगा। क्या टू को टच करेगा? नहीं करेगा। थ्री को किया है सर उसने थ्री को टच, इसका मतलब रेंज क्या रहेगी? थ्री से स्टार्ट होगी और इन्फिनिटी तक चली जाएगी। ठीक है, तो इसकी डोमेन रेंज कितनी आ जाएगी? थ्री से इन्फिनिटी, थ्री से इन्फिनिटी। डन। देखते रहें, एक एक पॉइंट को ध्यान से देखते रहें। ऐसे ही अब हम सेकंड पर जाने वाले हैं। सेकंड फंक्शन की, सेकंड फंक्शन की निकालने वाले हैं डोमेन और रेंज। ओके, इस पर आए सर। सर डोमेन तो इसमें भी कुछ भी पुट कर लो आप, वो ही एक्स एक्सिस देगा, यानी डोमेन तो इसकी भी आर, बट इसकी रेंज कितनी हो जाएगी? रेंज तो सर ये माइनस सेवन से शुरू हुआ है और इन्फिनिटी तक जाएगा। कुछ विद्वान लोग ये कह सकते हैं सर मोड एक्स की डोमेन रेंज तो नेगेटिव होती नहीं, ये है भी नहीं नेगेटिव। जब आप इसमें वैल्यू पुट करोगे तो एक्स की वजह से नेगेटिव नहीं आया, ये इसकी वजह से नेगेटिव आया। अब मान लिया मैं पॉजिटिव हूं, मैं फाइव हूं, आपने माइनस सेवन लगा दिया तो कहां रहे पॉजिटिव? फिर नहीं रहे, है ना, तो वो उसकी रेंज नहीं है। डन। ओके, इस पर थर्ड जो है अपना, इस पर आते हैं। मुझे उम्मीद है आप जरूर समझ रहे होंगे, कोई भी डाउट नहीं होगा आपको। अगर डाउट है तो आप अपना डाउट पुट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। क्वेश्चन है x plus three modulus plus two. अगली स्लाइड पर लेकर आता हूं मैं आपको, आपने निकाला भी होगा। y is equal to mod of x plus three plus two. बनाते हैं सर इसको, नंबर लाइन पे आते हैं। ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये minus one, minus two, minus three, ऊपर वन टू थ्री, नीचे माइनस वन, माइनस टू। अब क्या करें देखो, पहले तो, पहले तो x में ऐड किया है, इसका मतलब डायग्राम को पता करो सर उठेगा कहां से, डायग्राम उठेगा सर इसको अगर हम जीरो के इक्वल पुट करते हैं तो x की वैल्यू आई माइनस थ्री, इसका मतलब डायग्राम को माइनस थ्री से उठाना है ऐसे। डन, कहां से उठाना है? माइनस थ्री से उठाना है, माइनस थ्री से। फिर, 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 फिर सर प्लस टू ऐड करना है, इसका मतलब दो स्टेप, दो स्टेप कहां जाएगा आपका डायग्राम? ऊपर जाएगा इस पॉइंट पे। तो डायग्राम यहां से नहीं, डायग्राम कहां से उठेगा? यहां से उठेगा।
सब्ट्रैक्ट करना है तो नीचे ले आना, ऐड कर रखा है ऊपर ले जाना। X में ऐड करोगे इधर आएगा, सब्ट्रैक्ट करोगे इधर आएगा, Y में ऐड करोगे ऊपर जाएगा, Y में सब्ट्रैक्ट करोगे नीचे आएगा। डन, सही है। इसकी डोमेन क्या होगी सर? इसकी डोमेन, सर डोमेन तो इसकी भी आ रही रहेगी, कुछ भी वैल्यू पुट करो आंसर आएगा, बिल्कुल। रेंज, रेंज क्या रहेगी? रेंज शुरू होगी सर टू से ही और कहां तक जाएगी? इंफिनिटी तक, इंफिनिटी। ठीक है, क्लियर है? उम्मीद है आपको क्लियर होगा, कोई भी डाउट नहीं होगा इस पॉइंट में। मैं आगे लेके चलता हूं आपको। कोई भी अगर डाउट आ जाए, कोई भी अगर पॉइंट में, किसी भी पॉइंट में कोई भी डाउट है तो आपको कमेंट कर देना है, पूछ लेना है, मैं आपके डाउट के साथ आपके सामने आऊंगा, एक एक पॉइंट क्लियर करूंगा जो भी आपका डाउट है, बट आपने पूछना है अपने डाउट को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पर आते हैं। नेक्स्ट फंक्शन है अपना फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन। ये भी अपने को काफी परेशान करता है, इसको भी हमने ध्यान से समझना है। कौन सा है? फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन। इसकी रिप्रेजेंटेशन क्या है सर? इसको रिप्रेजेंट किया जाएगा ऐसे ऐसे, जो वो करली ब्रैकेट लगाई जाती है ना, ऐसे। लास्ट क्लास में ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन मैंने आपको बताया भाई। अब एक नई बात बताता हूं कि कोई भी नंबर जो आप देखते हैं वो सम होता है ग्रेटेस्ट इंटीजर का प्लस फ्रैक्शनल पार्ट का। ग्रेटेस्ट इंटीजर और फ्रैक्शनल पार्ट का जो सम होता है वो नंबर आता है। जैसे सर मान लिया अपने को 7.9 नंबर शो करना है, तो हम क्या करते हैं, 7.9 का ग्रेटेस्ट इंटीजर निकालते हैं और 7.9 का फ्रैक्शनल पार्ट निकालते हैं। 7.9 का ग्रेटेस्ट इंटीजर तो मैं पहले ही बता चुका हूं आपको कितना आएगा, 7। फ्रैक्शनल पार्ट का मतलब होता है साथियों डेसिमल हिस्सा, डेसिमल पार्ट, और इसका डेसिमल पार्ट कितना है, 0.9, 0.9। इसका मतलब इसका फ्रैक्शनल पार्ट भी कितना आएगा, 0.9, और इसको ऐड करोगे तो कितना, 7.09। अरे 7.09 नहीं, 7.9। तो ये बन गया आपका क्या, फ्रैक्शनल पार्ट। अब सर फ्रैक्शनल पार्ट का मतलब है जो डेसिमल वाला हिस्सा है वो लेना है हमेशा। तो सर इसके अगर डायग्राम की बात करें तो इसकी तो मैक्सिमम वैल्यू ये वन तक भी नहीं जाएगा, मिनिमम वैल्यू जीरो रहेगी। हाँ, तो ये क्या आ गई, इसकी रेंज आ गई, रेंज रेंज रेंज। डायग्राम देखो ये रहा, आपने इसमें जीरो पुट किया तो आंसर जीरो आ गया, जीरो पॉइंट फाइव पुट किया तो जीरो पॉइंट फाइव।
nine, one put किया तो व्हाइट बॉल है, मतलब सर वन आंसर नहीं हो सकता, आंसर वन से छोटा चलेगा, आंसर वन से छोटा होगा, और आंसर वन से छोटा होगा तो इसका मतलब डायग्राम ऐसे चलेगा, ऐसे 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 ये छोटे छोटे झोपड़ी बनती रहेंगी, जिसमें ये भी वन है ये भी वन, और अगर इसका एरिया निकालें तो कितना आएगा वन बाय टू। ध्यान रखना ये भी, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल बन रही है, और जब राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया निकाला जाएगा तो कितना बन जाएगा one by two, one by two. अब इसमें समझने की बात ये आती है, मेन पॉइंट ये आता है कि सर अगर हम जीरो पर आते हैं ठीक है, जब जीरो से इधर आते हैं तो मान लिया ये आ गया माइनस जीरो पॉइंट थ्री, और माइनस जीरो पॉइंट थ्री का तो आंसर सर लग नहीं रहा, जीरो पॉइंट थ्री है, ये तो कितना है जीरो पॉइंट सेवन। ये कैसे, ये कैसे, थोड़ी सी इस पर बात करते हैं, इस पर बात करते हैं थोड़ी सी। ये रिजल्ट आप जरूर लिख लेना, ये काम आने वाले हैं अपने। अगर हमें माइनस सेवन पॉइंट टू का फ्रैक्शनल पार्ट निकालना है तो क्या करना है, क्या करना भाई, आप इसमें से फ्रैक्शनल पार्ट निकालो, कितना आ गया जीरो पॉइंट टू, इसको वन में से सब्ट्रैक्ट कर दो। अगर नेगेटिव की बात चल रही है तो आपको क्या करना है, जो भी डेसिमल हिस्सा है, जो भी डेसिमल पार्ट है उसको वन से सब्ट्रैक्ट कर देना, आंसर आ जाएगा। जैसे सर एक और लेते हैं, माइनस थ्री पॉइंट नाइन कितना आएगा, डेसिमल पार्ट कितना है zero point nine, zero point nine को वन में से सब्ट्रैक्ट करो कितना आ गया zero point one, zero point one answer आ गया। ठीक है, तो ऐसे ऐसे हम क्या करेंगे, फ्रैक्शनल पार्ट या को शो करेंगे। डन, डायग्राम आपके सामने है इसका। इसके अगर डायग्राम की बात की जाए सर, इसके अगर डायग्राम की बात की जाए तो इसकी डोमेन क्या होगी, एक्स क्या पुट कर सकते हैं, किसी भी एक्स को मना नहीं करेगा ये, कोई भी एक्स पुट कर दो आंसर आएगा। और इसकी रेंज क्या होगी, रेंज मैंने अभी लिखवाई है आपको, ये होगी जीरो तो आंसर आ सकता है इसका, वन नहीं आएगा सर, कभी भी वन नहीं आएगा। डन। जैसे कुछ पॉइंट लिखते हैं इस पर भी देखना, फ्रैक्शनल पार्ट पर भी कुछ पॉइंट लिखते हैं। अगर मान लिया हम फ्रैक्शनल पार्ट और नेगेटिव फ्रैक्शनल पार्ट को ऐड कर दें तो इसके दो आंसर आते हैं, या तो जीरो या तो वन। जीरो कब आएगा, when x belongs to an integer, और वन कब आएगा, when x not belongs to an integer.
जैसे सर, जैसे मान लिया हम माइनस सेवन का फ्रैक्शनल पार्ट और प्लस सेवन का फ्रैक्शनल पार्ट निकाल दें, या sir minus seven point two का फ्रैक्शनल पार्ट और प्लस सेवन पॉइंट टू का फ्रैक्शनल पार्ट निकाल दें, ठीक है, निकालते हैं सर। किसी भी इंटीजर का फ्रैक्शनल पार्ट जीरो, क्यों? क्योंकि इंटीजर को कैसे लिखोगे, ऐसे ही तो लिखोगे, और फ्रैक्शनल पार्ट कितना है इसका, जीरो है, जीरो जीरो जीरो, तो आंसर कितना बन जाएगा, जीरो। ओके ओके, तो सर ये हुआ कि इसका भी जीरो प्लस इसका भी जीरो, तो आंसर कितना आ गया, जीरो, पहला रिजल्ट। अब आते हैं सेकंड वाले पे, इस पे इसको कैसे लिखेंगे sir, minus zero point two है, माइनस जीरो पॉइंट टू को वन में से सब्ट्रैक्ट करो, माइनस जीरो पॉइंट टू को वन में से सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना आया, zero point eight, zero point eight, और जीरो पॉइंट टू को डायरेक्ट लिखोगे तो कितना आया, जीरो पॉइंट टू, यानी आंसर कितना बन गया, वन। तो कोई भी फंक्शन ऐसा आ जाए तो आप इस रिजल्ट को ध्यान रखेंगे कि जब भी फ्रैक्शनल पार्ट आता है तो आप उसमें क्या करेंगे, या तो जीरो आंसर बनाएंगे या वन, अगर दोनों को एक साथ ऐड किया जाता है तो। ओके ओके, कुछ इसकी प्रॉपर्टी शो करता हूं मैं आपको, उसके बाद नेक्स्ट डायग्राम पे जाएंगे। जैसे ये रही, इनको समझेंगे। ये अभी अभी हमने किया ही है कि सर अगर फ्रैक्शनल पार्ट है तो वो क्या होगा, x में से ग्रेटेस्ट इंटीजर को सब्ट्रैक्ट कर दें वही आएगा, बिल्कुल। फ्रैक्शनल पार्ट x आ जाएगा अगर वो जीरो और वन के बीच में है, हाँ। जीरो पॉइंट सेवन का फ्रैक्शनल पार्ट zero point seven, zero point nine का जीरो पॉइंट नाइन, जीरो का जीरो, इसका मतलब वो जीरो और वन के बीच में है तो वही तो आंसर आएगा जो शो करता है, ठीक है। तो ये अपना आंसर। दूसरा अगर इंटीजर है तो जीरो और माइनस के लिए, ये चारों रिजल्ट अगर आप याद रख लेते हैं फ्रैक्शनल पार्ट से तो मुश्किल नहीं होंगे यहाँ के क्वेश्चन। बट ये है कि ये कहीं भी हम यूज कर सकते हैं, कहीं भी किसी भी टाइम अपने को टकरा सकते हैं ये। ओके ओके, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चनों की तरफ चलते हैं। ओके, उससे पहले एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन और पढ़ना हमें। एक्सपोनेंशियल फंक्शन यानी y is equal to a power x, y is equal to a power x। Exponential को मैं समझाता हूं आपको, ध्यान से समझना। डायग्राम पे इसकी बजाय मैं पहले आपको समझा देता हूं। एक्सपोनेंशियल फंक्शन समझते हैं, एक्सपोनेंशियल फंक्शन, एक्सपोनेंशियल फंक्शन।
एक्सपोनेंशियल फंक्शन का मतलब है भाई ए की पावर x। इसमें दो तरह के डायग्राम बनेंगे, ए की पावर x में दो तरह के। एक तो कब, जब ए आपका, ए आपका ग्रेटर देन वन है, ए क्या है, वन से बड़ा है, और दूसरा ए जब ए आपका जीरो और वन के बीच में है, क्योंकि नेगेटिव तो हम ले ही नहीं सकते ना, ये तो हमेशा पॉजिटिव होता है। ओके ओके सर, समझते हैं इसको। अगर ए आपका वन से बड़ा है, ए वन से बड़े का मतलब हम ऐसा ले लें इसको कि ये तो सर ई की पावर x होगा, क्योंकि एक्सपोनेंशियल अपने माइंड में यही आता है। ई की वैल्यू कितनी होती है, zero point seven eight, one से तो बड़ी है ही। तो जब भी ई की पावर x का डायग्राम बनाने जाओ आप, तो क्या करना है, ई, ई को कैसा लिखते हो, ऐसे ई का डायग्राम होता है उल्टा ई मुंडी कट, उल्टा ई मुंडी कट। यानी सर कैसे बना डायग्राम, फिर से देख, दिखाता हूं मैं आपको। हमने ऐसे उल्टा ई बनाया, सीधा ई तो उधर से बनेगा, उल्टा ई बनाया और उसकी मुंडी को कट कर दिया ऊपर से, तो ये जो डायग्राम रहेगा ये आपका किसका बन जाएगा, एक्सपोनेंशियल फंक्शन का डायग्राम। ध्यान से ये डायलॉग आपने याद रखना है कि जब भी एक्सपोनेंशियल का डायग्राम बनाएंगे तो क्या होगा, उल्टा ई मुंडी कट, ई उल्टा ई मुंडी कट, सर उल्टा ई मुंडी कट बनाते हैं इसको, देखना फिर से बनाते हैं इसको, उल्टा ई मुंडी कट। ये किस पॉइंट पे कट करेगा, जहां x जीरो होगा। x जीरो का मतलब है ये कितना बन जाएगा, वन। किधर से आएगा, माइनस इंफिनिटी से। किधर को निकल जाएगा, प्लस इंफिनिटी पर। माइनस इंफिनिटी से आएगा और कहां निकल जाएगा, प्लस इंफिनिटी निकल जाएगा, प्लस इंफिनिटी। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसकी जो डोमेन आएगी सर, डोमेन वो तो इसकी भी आर आएगी, हाँ डोमेन तो इसकी भी आर है, रेंज में चेंज है। रेंज क्या बनेगी, रेंज ये बनेगी। क्या कभी ये जीरो को टच करेगा? नहीं सर, नहीं, जीरो को बिल्कुल भी टच नहीं कर पाएगा। क्या कभी ये ऊपर, ऊपर तो जाएगा ही, यानी इसकी रेंज क्या आएगी, जीरो से इंफिनिटी, जीरो से इंफिनिटी। ठीक है, तो अगर आप इस उल्टा ई मुंडी कट को याद रख लेते हैं तो जब ए जीरो से छोटा होगा वो भी अपने आप ही याद हो जाएगा। अभी मैं दिखाता हूं आपको कैसे, देखना, उम्मीद करूंगा ये समझ आया होगा आपको। जब भी हम ई की बात करेंगे तो उल्टा ई मुंडी कट, ये रहा। ये कैसा है? ये इंक्रीजिंग फंक्शन है, इंक्रीजिंग फंक्शन, क्योंकि ए वन से बड़ा है, और जब ए वन से छोटा होगा तो ये डिक्रीजिंग हो जाएगा, बस इधर की तरफ आ जाएगा। ये उधर जा रहा था, अब ये इधर आ जाएगा, बस इतना सा फर्क होने वाला है। ए वन से बड़ा है तो याद रखना वो कैसा जाएगा, हम्म, इंक्रीजिंग। ए वन से छोटा है तो डिक्रीजिंग, बस ये फर्क है, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शन का फर्क है। ठीक है, रख पाएंगे इसको याद। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। अगला डायग्राम ये मैंने आपको भी बताया ही। फिर है लॉगरिथम। ओके, नेक्स्ट है लॉगरिथम फंक्शन। लॉगरिथम फंक्शन ये रहा, इसका डायग्राम भी समझते हैं भाई, इसका डायग्राम भी समझते हैं। इसको भी मैं एक बार एक्सप्लेन करता हूं, फिर, फिर दोबारा से उस पर लेकर आऊंगा आपको। लॉगरिथम फंक्शन, इसको लिखा जाएगा y is equal to log of a x, या थोड़ा सा उल्टा लिख लेते हैं इसको, x is equal to number को y मान लेते हैं log a y, सही है। अब यहां से <clears throat> अपने को y निकालनी है तो वो क्या हो जाता है, a की पावर x, वही इसको हम कन्वर्ट भी कर सकते हैं। बट हमें यहां ध्यान क्या रखना है, हमें ध्यान यहां ये रखना है कि यहां पर जो ये बेस होता है ना, बेस वो पॉजिटिव होना चाहिए, बेस है जो वो वन नहीं होना चाहिए, और जो नंबर है y वो भी पॉजिटिव होना चाहिए। लॉगरिथम में तीन कंडीशन है। जैसे हमने एक्सपोनेंशियल में पढ़ा कि सर a वन से बड़े का डायग्राम बनाया था, ऐसा ही हम लॉगरिथम में भी a ग्रेटर देन वन का डायग्राम बनाएंगे। दो तरीके हैं इसका डायग्राम याद रखने की, कि जो एक्सपोनेंशियल और लॉगरिथम है ना, वो दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं, दोनों एक दूसरे के इनवर्स हैं। इनवर्स इनवर्स हैं तो सर इसका मतलब डोमेन और रेंज भी चेंज हो जाएंगी, बिल्कुल चेंज हो जाएंगी। तो देखो वो तो कैसे बना था, ऐसे, ये कैसे बनेगा, ऐसे। नहीं सर नहीं, कलर चेंज करके बनाया जाए, कलर चेंज करके बनाते हैं। इसकी मिरर इमेज बनेगा, मिरर इमेज ऐसे ऐसे ऐसे। ये कट करता था, ये कट करता था आपका जीरो वन पे, ये कट करेगा वन जीरो पे, बिल्कुल मिरर इमेज। सर कोई और मेथड याद करने का? हाँ मेथड और भी हैं अपने पास याद करने के। तो यहां तक सही है। जो लॉगरिथम का डायग्राम है, ध्यान से देखना, मुझे मैच करना लॉगरिथम के डायग्राम से, वो कुछ ऐसा डायग्राम है, ऐसा झुका हुआ। आपने देखे होंगे जो ज्यादा उम्र के बुजुर्ग हो जाते हैं अपने, वो हल्के से ऐसे बेंट हो जाते हैं, बेंट ऐसे। तो लॉगरिथम का जो डायग्राम है इसको मैं बूढ़ा डायग्राम बोलता हूं, बूढ़ा डायग्राम। कैसा डायग्राम है ये? बूढ़ा डायग्राम है। लॉगरिथम का डायग्राम के लिए क्या याद रखोगे कि ये सिर्फ बूढ़ा डायग्राम है, बूढ़ा। एक्सपोनेंशियल कैसा है? उल्टा ई मुंडी कट। लॉगरिथम कैसा है? बूढ़ा डायग्राम। इसकी रेंज क्या होगी? ये माइनस इंफिनिटी से प्लस इंफिनिटी जाएगा। इसका मतलब इसकी रेंज, इसकी रेंज बनेगी अपनी आर। सर डोमेन क्या होगी? डोमेन देखो एक्स से इस साइड ही है बस, इसका मतलब जीरो को भी टच नहीं करेगा कभी भी, तो जीरो से इंफिनिटी। लॉगरिथम की अपोजिट हो गई है ये, लॉगरिथम की रेसिप्रोकल हो गई है। जो लॉगरिथम की आई थी ये उसके विपरीत आ गया। देखो ध्यान से, याद रखेंगे, एक्सपोनेंशियल उल्टाई मुंडीकट लॉगरिथम बूढ़ा डायग्राम। वापिस लेके चलता हूं मैं आपको, ये देखिए, जब अपना a ग्रेटर देन वन है तो ये कैसा बना? ये रहा सर। और जब a लेस देन है तो ये भी ग्रेटर देन वन के लिए कैसा है? इंक्रीजिंग। और लेस देन वन के लिए कैसा है? डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग। रेंज डोमेन में कोई चेंज नहीं आएगा, रेंज और डोमेन सेम रहेंगी, रेंज और डोमेन में नो चेंज। चेंज आएगा तो बस किसमें? ग्राफ में, उसकी मिरर इमेज बन जाएंगे। ठीक है, तो आपको ये समझ आया है या नहीं, आपने जरूर मैसेज करना, कमेंट करके बताना है। मैं आपको क्वेश्चनों की तरफ लेके चलता हूं। ये लीजिए, ये रहा आज की क्लास का पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है अपना आफ्टर डायग्राम। देखें क्वेश्चन को ध्यान से, मॉडुलस पढ़ के आए हैं हम, अब तो ये सारी चीजें आसान लगेंगी आपको। अब मैं थोड़ा सा इन्हीं में रखने वाला हूं आपको थोड़े दिन, इसको कंप्लीट करेंगे, क्लियर करेंगे अच्छे से। देखें ध्यान से क्वेश्चन को, 50 सेकंड वाले अपने टारगेट को नहीं भूलना है। मैं आपके सामने हूं या नहीं हूं, कभी भी कहीं भी कोई भी क्वेश्चन आप कर रहे हैं, क्वेश्चन में लिमिट लगा के, क्वेश्चन को लेके बैठ नहीं जाना कि सर 5 मिनट 10 मिनट 15 मिनट तक सोल्व कर रहे हैं ना, क्वेश्चन को विद इन लिमिट करना है, विद इन 50 सेकंड करना है, तब मजा आएगा क्वेश्चनों को करने में, तब मजा आएगा चैप्टर को समझने में। करें जल्दी से।
चलिए चलिए क्वेश्चन पर मैं आता हूं लेकर आपको। इसने कहा है कि जो x है अपना वो जीरो और वन के बीच में है भाई, और जो फंक्शन दे रखा है वो क्या है, mod x plus x minus one का मोड। मतलब सर अगर x पॉजिटिव है, जीरो और वन के बीच में क्या होगा, पॉजिटिव होगा। ये फंक्शन तो पॉजिटिव है ही, और पॉजिटिव फंक्शन है तो मोड x में डायरेक्ट हट जाएगा x को बाहर निकाल के, बिल्कुल। ये फंक्शन सर वन से छोटे के लिए तो ये नेगेटिव है, हाँ, इसका मतलब ये तो माइनस बाहर दे के मोड को हटाएगा, बिल्कुल। तो जब आपने मोड हटाया तो एफ एक्स कितना पाया, ये आया सर, ये आया, x से x कटा तो एफ एक्स क्या आ गया, वन। क्या ये इंक्रीजिंग है, नहीं बता सकते। डिक्रीजिंग है, क्या पता सर। क्या ये कांस्टेंट है, हाँ सर ये कांस्टेंट है, बिल्कुल। तो इसका मतलब आंसर कितना बना क्वेश्चन का, कांस्टेंट, कांस्टेंट। तो फंक्शन कैसा बनेगा, फंक्शन बनेगा कांस्टेंट फंक्शन, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा, कांस्टेंट फंक्शन। डन। मुझे पता है आप सभी ने सही जवाब दिया है, बिल्कुल किसी का भी जवाब गलत नहीं है, बहुत ही अच्छे। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये लीजिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पे, ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन को। इंटीग्रेशन में मॉडुलस, जगह जगह ये जो हम चार या पांच फंक्शन पढ़ते हैं ना, ये पूरे चैप्टर में कहीं भी अपने सामने आ सकते हैं, कहीं भी एकदम से प्रकट हो जाएंगे। तो इनका बेसिक नॉलेज रखना बड़ा जरूरी है, इनका एक एक पॉइंट क्लियर करना बड़ा जरूरी है, ठीक है। और वही हम क्लियर कर भी रहे हैं, कंप्लीट डायग्राम दिखा दिखा के आपको। तो निकालेंगे आप इसको, सोचें, क्वेश्चन को ध्यान से लिखना है, ध्यान से समझना है, मॉडुलस को कैसे रिमूव होगा वो सोचना है। क्वेश्चन आसान है, बिल्कुल मुश्किल नहीं है भाई। आप कैसे सोच रहे हैं बस वो थोड़ा सा क्वेश्चन को भारी बना सकता है, मुश्किल नहीं है। चलिए मैं लेकर आता हूं आपको। Minus two two three mod of mod of one plus x square d x. Okay, mod हटाने के लिए हम क्या चेक करते हैं, हम सबसे पहले ये देखते हैं कि मोड के अंदर पॉजिटिव बन रहा है या नेगेटिव बन रहा है। मोड के अंदर वैल्यू आ कैसी रही है, पॉजिटिव आ रही है या नेगेटिव आ रही है। अब अगर इसको देखें तो सर x में आप पॉजिटिव पुट करो, नेगेटिव पुट करो, कोई फर्क पड़ने वाला ही नहीं है। हाँ ये तो कभी नेगेटिव हो ही नहीं सकता, इसका मतलब ये तो सर ऑलवेज पॉजिटिव है। हाँ तो मोड का तो क्वेश्चन है ही नहीं फिर, ये ये तो डायरेक्ट ही हट जाएगा बिल्कुल, क्योंकि ये कभी नेगेटिव बनेगा ही नहीं, ये इस रेंज में कभी जीरो भी नहीं बनेगा। जीरो जिस पॉइंट पे बनता है उसकी लेफ्ट साइड में वो नेगेटिविटी शो करता है, उसकी राइट साइड में वो पॉजिटिव आंसर शो करता है। बट ये तो सर जीरो ही नहीं बन रहा कहीं भी, जीरो नहीं बन रहा तो इसका मतलब मॉडुलस का इफेक्ट भी नहीं है इस पे, और नहीं है तो क्या लिखेंगे डायरेक्ट, बस खत्म क्वेश्चन, डायरेक्ट इंटीग्रेशन करते हैं। वन का इंटीग्रेशन एक्स, एक्स स्क्वायर का integration x cube by three, put करेंगे लिमिट माइनस टू से थ्री। पहले अपर लिमिट पुट करते हैं तो पुट करो three plus twenty seven by three यानी नाइन, फिर माइनस में लोअर लिमिट पुट करते हैं माइनस टू माइनस माइनस कितना बन जाएगा एट बाय थ्री। बस इसको सोल्व करना है, यानी ये आ गया, ये कितना आएगा अपना ट्वेल्व माइनस ये कितना प्लस फोर्टीन बाय थ्री, तो thirty six plus forty eight fifty by three, तो आंसर कितना बन जाएगा अपना, वो बन जाएगा फिफ्टी बाय थ्री। आपका नन आ रहा था, आप लगा नहीं रहे थे, बस दे नहीं रहे थे आंसर, तो आंसर कितना बनेगा option D, option D fifty by three. ठीक है, इस क्वेश्चन का सही जवाब रहेगा fifty by three, fifty by three. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको सोचिएगा। क्वेश्चन में लिखता हूं एक बार आपके लिए, ध्यान से देखना है क्वेश्चन को। आई लिमिट फ्रॉम जीरो से pi by two sine x plus cos x का whole square divide by under root one plus sine two x into d x. इस क्वेश्चन को करना है सोल्व, निकालें, ले लें एक बार इसके लिए भी पचास सेकंड निकाल। डेफिनेट इंटीग्रेशन से क्वेश्चन है, आसानी से निकाल सकते हैं आप, मुश्किल बिल्कुल नहीं रहने वाला ये। देखें देखें ट्रिग्नोमेट्री हम कर रहे हैं, लंबे टाइम से कर भी रहे हैं, और जिनको लगे कि सर मेरे लिए ये अभी भी भारी हो रहे हैं, तो आप सुबह डिफेंस एग्जाम Result Guru, अभी हमने वहाँ कैलकुलस स्टार्ट कर रखा है, ट्रिग्नोमेट्री में करा चुका हूँ, तो वो जाकर देख सकते हैं, फिर नहीं रुकेंगे ऐसे क्वेश्चन, क्योंकि जो आसान क्वेश्चन है वो बेसिक्स पर काम होता होना चाहिए। वो बेसिक्स अगर आपके स्ट्रोंग है तो निकलेगा, और छोटे-छोटे बेसिक्स क्लियर करके ही हम एक बाहरी क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं।
ठीक है, तो निकालिए इसको, सोचिए। चलिए मैं लेके आता हूं आपको। हम ये जानते हैं कि sir one plus sine two x, यहां लिखते हैं इसको, ये दो फॉर्मूले मैंने पहले भी लिखवाए आपको। One plus sine two x को हम क्या लिखेंगे, cos x plus sine x का होल स्क्वायर, और one minus sine two x को हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे भाई cos x minus sine x का होल स्क्वायर। जैसा क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट हो वैसा लिख सकते हैं आप। Sine x minus cos x भी लिख सकते हो, cos x minus sine x भी लिख सकते हो, दोनों एक ही बात है। ओके, तो सर ये तो बन गया फिर जीरो से पाई बाय टू, इसकी जगह स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल, यानी ये आ गया sine x plus cos x का whole square divide by sine x plus cos x. अच्छा, अरे ये तो आसान क्वेश्चन निकला। इसका मतलब क्वेश्चन आ गया जीरो से pi by two sine x d x plus zero से पाई बाय टू। ऐसा क्यों किया सर? क्योंकि ऐसे क्वेश्चन को हम बिना सोल्व किए आंसर निकालेंगे। आपको याद है ना, साइन का एक लूप जो बनता है उसका एरिया टू होता है, कोस का भी जो एक लूप बनता है उसका एरिया भी टू होता है। यानी जब जीरो से पाई बाय टू जाएंगे तो साइन में कुछ ऐसा लूप बनेगा एक ही बस, तो आंसर कितना आया वन, तो इसका आंसर तो वन। ऐसा ही कोस में जीरो से पाई बाय टू में आंसर कितना वन, तो इसका आंसर भी वन, तो आंसर वन प्लस वन कितना बन गया टू, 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 टू। ठीक है, तो क्वेश्चन का जो सही जवाब यहां आकर सोल्व नहीं करना भाई, जब भी साइन में लिमिट या कोस में लिमिट आए फिर सोल्व नहीं करना है कि सर साइन का इंटीग्रेशन करेंगे फिर अपर लिमिट लोअर लिमिट, ना, फिर तो डायरेक्ट उड़ाना है क्वेश्चन को, फिर तो क्वेश्चन को स्पीड से खींच देना है। यहां आकर तो हम सोचेंगे ही नहीं क्या हो रहा है क्वेश्चन में। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये लीजिए, इसको देखेंगे, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। सोचेंगे जल्दी से क्वेश्चन को, क्वेश्चन को सोल्व करना है कितने टाइम में, फिफ्टी सेकेंड, फिफ्टी सेकेंड, इससे ज्यादा नहीं लेनी है भाई।
क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन में, हम्म हम्म बिल्कुल, जल्दी जल्दी, मुझे उम्मीद है आप आंसर दे रहे हैं, पक्का आंसर दे भी रहे होंगे आप, आपके सही भी है आंसर, ये भी मुझे पता है। क्वेश्चन को लिखें, बताएं आंसर जल्दी से। क्लास को रोक के या स्पीड से करके नहीं देखना है आपने, अपने आंसरों को मैच कराना है और जो लिमिट दी गई है टाइम की उसी लिमिट में, ज्यादा टाइम नहीं लेना है क्वेश्चन में। मैं लिखता हूं क्वेश्चन को, एन दे रखा है आपको 2017 का फैक्टोरियल और क्वेश्चन है log of two n one by plus one by log of three n plus one by log of four n plus one by log of 2017 n। आपको यह भी पता है कि लॉगरिथम में अगर हमें कोई फाइट लड़नी है ना तो वो कैसे लड़ पाएंगे। देखो स्ट्रेटेजी होती है ये छोटी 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 छोटी, अगर इसको पढ़ना ही है, अगर हमें मैथमेटिक्स का ही टीचर लगना है और मैथ ही पढ़ाना है सारी उम्र, तो क्यों ना उसको एंजॉय करें, उसी में अपने जोक्स निकालें, उसी में अपने जो भी हमने करना उसी की थ्योरी बनाएं, उसी की फिल्म चलाएं, उसी को इमेजिन, इमेजिनेशन करें, उसी की इमेज बनाएं माइंड में, सब कुछ उसी के साथ करें, क्यों ना उसी को दोस्त बना लें। और उसी को दोस्त बनाना है तो एक एक बात को ध्यान रखना है कि लॉगरिथम अपना साथ कब देगा, जब बेस सेम होगा, नहीं तो लॉगरिथम हाथ खड़े कर देता है, सर नहीं लड़ सकते, सर नहीं लड़ सकते, बेस को इक्वल कर दो फिर देखो हमारा कमाल। तो हमने क्या किया, इसको रेसिप्रोकल किया तो ये ऐसा बन गया N two N three N four N दो हजार सत्रह। लो सर लो। अब बेस सेम होते ही तो देखो लॉगरिथम का जलवा, उसने कहा जितने भी नंबर हैं सब एक साथ आओ भाई, मल्टीप्लाई में आओ। और जैसे ही वो मल्टीप्लाई में आए तो ये चिल्लाया कि सर मैं तो 2017 का फैक्टोरियल हूं, इसी को तो बोलते हैं फैक्टोरियल। और फैक्टोरियल बनते ही वो एन आ गया और लॉग और बेस सेम है तो आंसर वन वन, बिल्कुल बहुत ही अच्छे। तो आंसर कितना बन जाएगा, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी क्या रहेगा अपना सही जवाब आ जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पर ये लीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा स्क्रीन पे। ओके, हिंदी में भी मैं लिख देता हूं, ये मिस्टेक है।
टू आर प्लस वन व R plus two, R plus two वे पद का गुणांक बराबर है, ये यहाँ पर मिसप्रिंट है तो उसको मैंने करेक्ट कर दिया है। Two R plus one and R plus two th term का फंक्शन बराबर है। सोचेंगे इसको क्या रहेगा इसका आंसर, निकालेंगे जल्दी से। चलिए भाई सोचते हैं, आते हैं क्वेश्चन पे। एक्सपेंशन दे रखी है सर, कलर चेंज कर लेते हैं, blue, red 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 ज्यादा हो जाएगा। ओके, एक्सपेंशन दे रखी है one plus x power forty three. अगर हम इसको सोल्व करें तो कैसे लिखेंगे, forty three C R x power four, x power R R R x power R, यही होगा। इसने कहा कि जो टर्म निकालनी है वो निकालनी है T R plus one, T two R plus one और टी आर प्लस टू, इन दो टर्म का जो कोफिशिएंट है वो इक्वल है। सर ये जो टर्म आई है ना अपनी, ये आर प्लस वन आई है, तब हमने आर लिखा है यहाँ। इसका मतलब अगर इस क्वेश्चन से हम आर लिखने जाएंगे तो इसमें से एक माइनस कम करके जाएंगे। हाँ सर बिल्कुल, तो यहां से तो क्या मिलेगा forty three C two R, हाँ, और यहां से क्या मिलेगा forty three C R plus one. सोचो, बिल्कुल बिल्कुल यही मिलने वाला है, इसमें तो कोई भी डाउट नहीं है सर, यही मिलने वाला है और यही मिलना भी चाहिए सर। अगर ये मिलने वाला है तो बस क्या करो, अरे सर ये तो वो लग गई फर्स्ट प्रॉपर्टी, इसका मतलब ये हुआ कि two R plus R plus one की वैल्यू कितनी है फोर्टी थ्री, यानी थ्री आर की वैल्यू कितनी है फोर्टी टू, और आर की वैल्यू कितनी आ गई फोर्टीन, फोर्टीन, फोर्टीन। बहुत ही अच्छे भाई, सभी का जवाब बहुत ही अच्छे, वेल डन। आंसर जो बनेगा क्वेश्चन का वो कितना बन जाएगा फोर्टी थ्री। बहुत ही बढ़िया। चलें आगे।
चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, इसको सोचेंगे समझेंगे, बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन। अब तो हमने इसकी फुटबॉल बना रखी है इस क्वेश्चन की, इसको तो अब हम उड़ा सकते हैं। अब इसमें अपने को टाइम नहीं लगता सर, ये तो अपने एरिए में आ गया सर। अब ये क्वेश्चन तो निकालेंगे इसको जल्दी से। और ग्राफ आपकी समझ में आए हैं या नहीं, आपसे क्वेश्चन निकलेंगे या नहीं, दो बार देखना है वीडियो को। अगर पहली बार ग्राफ को देख रहे हैं तो सच में वो अजीब लग सकते हैं आपको, लेकिन आसान है। कोशिश की मैंने आपको समझाने की, बनाने की, दिखाने की। फिर भी कोई डाउट रहे कमेंट जरूर करना भाई, मैं वेट करूंगा आपके कमेंट का। Sum of the coefficient of all power of x in this expansion, expansion लिख लेते हैं, वन माइनस टू एक्स की power nine plus one plus x की power ten plus one minus x plus x square की पावर फाइव। यहां आपको सम ऑफ कोफिशिएंट निकालना है, और आपको पता है जब हम सम ऑफ कोफिशिएंट निकालते हैं तो x को वन पुट कर देते हैं। X को वन पुट कर दो बस, वन माइनस वन की power nine plus one plus one की, अरे सर टू है ये, वन नहीं है, टू की power ten plus one minus one plus one की पावर फाइव, तो ये तो कितना आया minus one plus two power ten plus one, यानी आंसर कितना बन गया two power ten, two power ten, option A, option A, option A आ गया अपना सही जवाब। डन, ओके। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ओके ओके ओके, आज की इस क्लास में हमने इतना ही करना है। मुझे पता है आप भी समझेंगे, मजबूरी है ये टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से मैं लाइव नहीं आ पा रहा हूँ आपके सामने। बस मुश्किल से आज आज या कल फिर हम लाइव होंगे, सामने बातें करेंगे, सारे क्वेश्चन जो भी डाउट होंगे वो मैं आपके लूँगा। तब तक आपको मुझे इतना सपोर्ट जरूर करना है कि कमेंट में, कमेंट में अपना डाउट लिख देना, जो भी डाउट हो, जो समझ में ना आया हो, जो समझ में आया तो उसको भी, उसका भी जो अप्रिसिएशन है वो कमेंट में ही करना है आपने, ठीक है। और इस पीडीएफ को मैं अभी यहाँ डलवा दूंगा, यहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, जा सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। सॉल्यूशन के साथ जो भी ग्राफ बनाए वो सारे आपको यहीं मिलेंगे। तो आज की क्लास में हम इतना ही करते हैं। आप क्लास को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, क्लास को शेयर जरूर करना है।
शेयर ज़रूर करना, लाइक शेयर कमेंट, ये आपको अपनी प्राथमिकता रखनी है। जैसे मेरी प्राथमिकता है आपके सामने आना, आपसे डाउट लेना, पूछना, बताना, समझना, समझाना, आप भी रखो अपनी इस प्राथमिकता को। जितने भी अध्यापक साथी देखें, कोशिश किया करो कि आप शेयर करो इसको, चैनल को शेयर करो। यही तो यही तो आपकी एनर्जी है, यही तो हमारी एनर्जी है। तो प्लीज़ ये काम ज़रूर किया करो। तो आज इतना ही करते हैं, उम्मीद है आपको क्लास समझ आई होगी। Thanks for watching, bye, good night, जय हिंद।